अर्था त्रेलोक्य को मोहित कर देने वाली सर्वा लक्षणा सर्वा आभूशन वस्तालंकार धारण के वेवे धीवी जिसे की अपसरा नाम से संबोधित करता है उसके कई अलेक प्रकार के अलग अलग प्रकार है मुख्य रूप से अपसराएं आठ प्रकार की होती है जिन मेरंफा, दिलोत्मा, उर्वशी, कांचनमाला और अत्नमाला इत्यादी अनेक ऐसे अपसराएं हैं जो की मुख्य रूप से स्वर्ग की अग्रग्रेणी होती है इनके पास में देवताओं से प्राप्त विशेश प्रकार की शक्तियां समयित होती है जिसके द्वारा ये मनुष्यों को हर प्रकार के सुख, वैभव और सौभाग्य प्रदान कर सकती है बशर्ते इनको सिद्ध किया जाना जरूरी है देखे हमारे तंत्र साथ्र के अंदर अपसरा साथना का विशेस रूप से विवर्ण बिलता है और सभी प्रकार के तंत्र चाहे मतांतर तंत्र हो चाहे उड्रीस तंत्र हो या उडा मडेश्वर तंत्र हो या डामर तंत्र हो सब तंत्रों में अलग-अलग पकार से अफसरा साधना के मंत्र विदान है जो कि सुयम बगवान शंकर द्वारा प्रदत किये वे हैं इसलिए देवताओं द्वारा सुलुप करवाई वे ये साधना है मनुष्यों लोगों को यानि कि हम मनुष्यों को हर प्रकार के सुप प्रदान कर सकती है और हमारी मनों कामना पूर्ण कर सकती है इसलिए ये विदान आज तक जिवित हैं और हमें इनका अवश्य ही उप्योग करना चाहिए आज मैं आपको एक ऐसे अपसरा की साधना बताने जा रहा हूँ जो कि कुछ ही दिनों में सिद्धो करके हमारी मनों कामना पूर्ण करती है अपसरा साधना करने से विशेश रूप से वेक्ति को हर प्रकार के सुप और वेभू प्राप्तु जाते हैं चाहिए किसी भी प्रकार का कार्य क्यों नहों अपसरा हर प्रकार से मित्र रूप में वेक्ति की मदद करती है और मित्र ही रूप में सकी रूप में ही सिद्धो करके हर प्रकार का मार्ग प्रसस्त करती है, मार्ग देसन करती है देखें मित्रों आकर्षन, सुंदर्टम, बस्त्र, अलंकार और सुंदर्य परसाद अनों से युक्त, सूसजित और चरियोगना अफसरा के बारे में कहा जाता है क्योंकि इनकी साधना करने से साधक के सरीर के रोग, जरजरता और बुड़ापा समाप्त होता है और अफसरा के मंत्र के सिद्ध होने पर वह साधक के साथ, छाया के साथ में रहकर के या साक्षात रहकर के दोनों प्रकार से रह सकती है और साधक के मनो कामना पूर्ण कर सकती है और साधक के सभी प्रकार के मनोर्थों को पूर्ण करने में सहिक होती है और जनसोने इस्थान में अगर सिद्धी की जाए तो वस्य ही पूर्ण रूप से दर्शन कासो भागे भी प्राप्त होता है इसमय संदे नहीं है वैसे अफसरा साथना 7 ग्यारा दिन या 21 दिन तक की अध्राल में की जाती है और विसे सुरुप से करें सादक ऐसे होते हैं जिनको पहले से कोई सिद्धी या कोई शक्ति प्राप्त होती है या उनके कुंडली के कुछ गरह ऐसे होते हैं जो की उन है कोई चीज को जल्दी आकर सन करने का बलपरदान करते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को मात्र दो या तिन दिन में ही रात्रिकाल में अपसरा के दर्शन हो जाते हैं, दर्शन का सो बागे प्राप्त हो जाता है। क्योंकि साधना जीवन की सरवसेष्ण साधना है, जिससे देवताओं तक ने सिद्ध किया है, सातेरीसी मुनी, योगी, सन्या सी आदी ने भी इस साधना को सिद्ध किया था। इन साधना से प्रेम और समर्पन के साथ में व्यक्ति के अंदर हर प्रकार के ऐसी भावना परस्पूरित होती है कि जीवन में वह हर प्रकार के सब कुछ भूत भूवी से वर्तमान काल को ग्याद करने की सक्तित और सामत्ति प्राप्त कर लेता है और हर प्रकार से अगर वह कि साधना को अवश्य कर सकते हैं जो कि विशेस हर प्रकार की सुक और सम्रदी पदान करने में सक्षम है और हर प्रकार की जिवन में आने वाली बाधा को दूर कर सकती है इस साधना के अंदर जिन समगर की अवश्यक्ता होती है वह है अपसराय यंत्र जो किसी अपने गुरु से ही प्राथ किया जाना चाहिए उसके साथ में आकशन गुटिका और यंत्र के समकक्ष गुटिका को रख करके उसी माला से अपने गुरु द्वारा कंतत की भी हिमाला से ही इसका मंतर जब करना चाहिए मंतर जब रात्रिकाल में किया जाना चाहिए और किसी भी शुक्रवार या पूर्णिमा को हिसाधन आरम की जा सकती है आपका मुख उत्तर दिशा की तरफ रहे तता जिस कक्ष के अंदर आपे साधन कर रहे हैं वो पूर्ण रूप से सच हो, साफ हो और पवित्र हो और सांत बातावन हो जहां पे आपकी एकागरता बिल्कुल भी भंगना हो ऐसे इस्तान का चाहिए करके ही वहाँ पे साधना क कि अंतर इत्र की खुश्बू साधक को मैसूस होती है और रात्र काल में पायल या गुंगरो की जनकार अवश्य सुनाई देती है तो साधक समझ जाए कि मंतर जब सही दिशा में जा रहा है और विसे सुरूप से जैसे जैसे दिन बीटते हैं कई प्रकार की अनुबूतिया साधक को होती है कई लोकों के साधक दरसन करता है सुरग लोक तक साधक की पहुंच हो जाती है और हर प्रकार के सूचनाय साधक को देवी प्रदान कर देती है इसमें संधिय नहीं है और साधना काल के अंतिम दिनों में अपने पास में गुलाब के पुश्प गुलाब के मा और इत्र और फूल प्रसाद इत्यादिर दूद की मिठाई अवश्य अपने पास में रखनी चाहिए ताकि देवी जब सामने प्रकट हो तो उनके सामने हम यह निवेदित कर सकें और विशेसुर्प अर्द रातर की वेला में ही देवी खजरसन का सौबा की प्राफ़त होता है इसमें सन्दे नहीं है इसलिए अवश्य ही यह सादना हर व्यक्ति को करनी चाहिए चाहिए पुरुश हो चाहिए मईला हो हर प्रकार से अगर किसी को आकरशन का व्यक्तित को हासिल करना है तो यह सादना अवश्य वहसित कर सकता है और हर प्रकार से वह ऐसा व्यक्ति जहां जाएगा तो वो सारे जगत को मुहित कर ही देगा इसमें संदे नहीं है